आज का हमारा पाठ है गूँगे। इसमें आज हम प्रश्नोत्तर कर रहे हैं। गूँगे ने अपने स्वाभिमानी होने का परिचय किस प्रकार दिया, यह हमारा पहला प्रश्न है। इसका उत्तर इस प्रकार से है, गूँगे ने संकेत के माध्यम से बताया कि वह मेहनत करके खाता है, किसी से भीख नहीं लेता है। उसने संकेतों से बताया है कि उसने हलवाई के यहाँ लड्डू बनाए, कढ़ाई मांजी, नौकरी की, कपड़े धोए। उसने अपने सीने पर हाथ रखकर संकेत किया है कि उसने आज तक किसी के सम्मुख हाथ नहीं फैलाया है। उसने पेट बजा करके यह भी बताया कि उसने यह सब अपने पेट के लिए किया है। इन संकेतों द्वारा गूँगे ने बताया कि वह स्वाभिमानी है। जो वह संकेत दे रहा है उससे पता चलता है कि वह अपना काम खुद करना पसंद करता है और वह बहुत ही स्वाभिमानी है। हमारा सेकंड प्रश्न है, मनुष्य की करुणा की भावना उसके भीतर गूंगेपन की प्रतिछाया है। कहानी के इस कथन को वर्तमान सामाजिक परिवेश के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए। उत्तर इस प्रकार से है, संवेदनशीलता के कारण मनुष्यों में दूसरों के प्रति करुणा और प्रेम का भाव उत्पन्न होता है, परंतु वर्तमान सामाजिक परिवेश में इसमें काफ़ी कमी आई है। परिवेश यानी वातावरण, भौतिकतावाद को बढ़ावा देना इसका मुख्य कारण है। आज मनुष्य आत्मकेंद्रित होता जा रहा है। आत्म आत्मकेंद्रित किसे कहते हैं? जो अपने आप में ही सिमट कर रह गया हो, उसे दूसरों के दुख से कोई मतलब नहीं रह गया है। संवेदनाएँ उसके मन तक ही सीमित हो चुकी हैं। संवेदनाएँ का तात्पर्य है भावनाएँ, वह उसे व्यवहार में नहीं ला पाता है। इसलिए लेखक ने कहा कि मनुष्य की करुणा की भावना उसके भीतर गूंगेपन की प्रतिछाया के रूप में विद्यमान है। प्रतिछाया यानी हमारी जो रिफ्लेक्शन होता है उसे प्रतिछाया कहा जाता है। फिर प्रश्न आता है, नाली का कीड़ा एक छत उठाकर सिर पर रख दी, फिर भी मन नहीं भरा। चमेली का यह कथन किस संदर्भ में कहा गया है और इसके माध्यम से उसके किन मनोभावों का पता चलता है? उत्तर इस प्रकार से है, गूँगा चमेली के घर के छोटे मोटे काम किया करता था। एक दिन गूँगा बिना बताए कहीं चला गया। चमेली ने उसे बहुत ढूंढा पर उसका कुछ भी पता नहीं चला। चमेली के पति ने कहा कि भाग गया होगा। वह सोचती रही कि वह सचमुच भाग गया है, पर यह नहीं समझ पा रही थी कि क्यों भाग गया है। तब उसने कहा कि गूँगा नाली के कीड़े के समान है, उसे जितना भी अच्छा जीवन दे दो वह गंदगी को ही पसंद करेगा। इससे पता चलता है कि चमेली संवेदनहीन है, उसकी भावनाएँ नहीं हैं और उसे दूसरों के दुख से कोई मतलब भी नहीं है।
उसके बाद प्रश्न आता है कि यदि बस्ता गूँगा होता तो आपकी दृष्टि में चमेली का व्यवहार उसके प्रति कैसा होता? यदि बसंता गूँगा होता तो चमेली उसके प्रति ममता और सहानुभूति का व्यवहार करती। वह बसंते को दिव्यांग के विद्यालय में पढ़ाती, उसे लोगों की मार खाने के लिए गली में नहीं छोड़ देती। दिव्यांग क्या होता है? अपाहिज बच्चे जो हैं उनका विद्यालय होता है, दिव्यांग का विद्यालय। उसे सक्षम बनाती, ऐसे उपाय ढूंढती जिससे उसका बच्चा अन्य बच्चों के साथ घुल मिल कर रहता। लोगों द्वारा उसके बच्चे को दया की दृष्टि से नहीं देखा जाता। प्रश्न है, उसकी आँखों में पानी भरा था जैसे उनमें एक शिकायत थी, पक्षपात के प्रति तिरस्कार था, क्यों? उत्तर है, गूँगा चमेली को माँ के समान मानता था, समझता था। जब चमेली के बेटे बसंता ने उस पर चोरी का झूठा इल्ज़ाम लगाया तो उससे यह सहा नहीं गया और उसे उम्मीद थी कि चमेली सही का पक्ष लेगी, लेकिन यहाँ पर उल्टा हुआ। चमेली ने गूँगे की जगह अपने बेटे का पक्ष लिया, जिससे गूँगे को बुरा लगा। चमेली के इस व्यवहार ने उसे दुखी कर दिया और दुखी ही नहीं किया बल्कि उसकी आँखों में पानी भी भर दिया। उसकी आँखों में चमेली ने अपने पक्षपातपूर्ण व्यवहार की शिकायत पढ़ ली थी और वह चमेली के पक्षपात भरे व्यवहार से दुखी था, साथ ही पक्षपात के प्रति तिरस्कार भी था। नेक्स्ट प्रश्न है, गूँगा दया या सहानुभूति नहीं अधिकार चाहता था, सिद्ध कीजिए। इस कहानी में गूँगा दया और सहानुभूति के पात्र के रूप में चित्रित हुआ है, परंतु वह दया या सहानुभूति नहीं चाहता था, बल्कि वह अपना अधिकार चाहता था। अधिकार अपनत्व से उपजता है, अपनत्व यानी अपनापन। चमेली उस पर दया करके अपने पास रख लेती है, लेकिन गूँगा उसे अपनत्व समझता है। उसकी दया को वो अपनत्व समझ लेता है और चाहता है कि चमेली उसे अधिकार दे दे जो अपनों को मिलता है। लेकिन जब चमेली बसंता का पक्ष लेती है तो उसकी भावना को चोट पहुँचती है। चमेली के पक्षपातपूर्ण व्यवहार के प्रति तिरस्कार गूँगे की पानी भरी आँखों में स्पष्ट हमें दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूँगे कहानी पढ़कर आपके मन में कौन से भाव उत्पन्न होते हैं और क्यों? इसका उत्तर ऐसे लिखेंगे कि गूँगे कहानी पढ़कर मेरे मन में गूँगे के प्रति सहानुभूति के भाव उत्पन्न होते हैं, परंतु मेरे अनुसार वह सहानुभूति का नहीं, सम्मान का पात्र है। दिव्यांग होते हुए भी वह मेहनत करके खाना खाना चाहता है, ना कि भीख मांग करके। उसके जीवन में जुड़े लोगों का व्यवहार उसे सहानुभूति का पात्र बना देता है। गूँगे की लड़ाई लोगों से नहीं अपितु उस समाज से है जो उसे समानता का अधिकार नहीं देते हैं। यानी गूँगा उनके प्रति गुस्से से भरा हुआ है जो समाज उसे समान नहीं मानता है, बल्कि उसे दिव्यांग मानता है या अपाहिज मानता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि स्किल India जैसा कोई कार्यक्रम होता तो क्या गूँगे को दया या सहानुभूति का पात्र बनना पड़ता? तो इसका उत्तर हम ऐसे लिखेंगे कि यदि स्किल India जैसा कोई कार्यक्रम होता तो गूँगे को वहाँ कई चीज़ों को सीखने का अवसर मिलता और साथ ही उसके जैसे अनेक दिव्यांगों के साथ रहने और व्यवहारिक जीवन में रचने बसने का मौका उसे मिलता। व्यवहारिक जीवन यानी सामान्य प्रकार का जीवन जो उसके जैसे बच्चे जी रहे थे। उसके कामों को सीखकर वह अपना व्यवसाय खोल सकता था, जिसमें उसे सरकारी सहायता भी प्राप्त होती। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित गद्यांशों की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। पहला है, करुणा ने सबको जी जान से लड़ रहा हो। इसका प्रसंग है, प्रस्तुत पंक्तियाँ रांगेय राघव द्वारा लिखित रचना Gunge से ली गई है। चमेली की गली में एक गूँगा बालक आता है। वह गली की औरतों को अपनी आप बीती संकेतों के माध्यम से बताता है, जिसे देखकर लोगों को करुणा हो जाती है। व्याख्या में ऐसे लिखेंगे कि गूँगा बालक लोगों को अपने विषय में बताने की भरसक कोशिश कर रहा है और वह प्रयत्न करता है, परंतु बोल नहीं पाता है। उसके सभी प्रयास व्यर्थ हो जाते हैं। उसके मुख से कठोर तथा कर्णकटु काई काई की आवाज़ों के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं निकलता है, जिसे देख करके वहाँ की उपस्थित महिलाएँ उसके प्रति दया से भर उठती हैं। खैर प्रश्न है, वह लौटकर चूल्हे पर आदमी गुलाम हो जाता है। इसमें प्रसंग ऐसे लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियाँ रांगेय राघव द्वारा लिखित रचना Gunge से ली गई हैं। चमेली इस गद्यांश में गूँगे के विषय में सोच रही है। व्याख्या में ऐसे लिखेंगे कि चमेली खाना बनाने के लिए लौट आती है, वह गूँगे की स्थिति के बारे में सोचती है। उसका ध्यान चूल्हे की आग पर जाता है। वह सोचती है कि इस आग के कारण ही पेट की भूख मिटाने के लिए खाना बनाया जा रहा है। यही खाना उस आग को समाप्त करता है जो पेट में भूख के रूप में विद्यमान है। इसी भूख रूपी आग के कारण एक आदमी दूसरे आदमी की गुलामी स्वीकार करता है। यदि वह आग ना हो तो एक आदमी दूसरे आदमी की गुलामी कभी स्वीकार न करे। यही आग एक मनुष्य की कमजोरी बनकर उसे झुका देती है।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। और इसमें पहला है, कैसी यातना है कि वह अपने हृदय को उगल देना चाहता है किंतु उगल नहीं पाता है। इसका उत्तर ऐसे है, चमेली सोचती है कि गूँगे के लिए यह कितना कष्ट से भरा है, ऐसी स्थिति उसके लिए यातना के समान है। वह अपने हृदय में विद्यमान हर बात को बता देना चाहता है लेकिन कह नहीं पाता है, उसके पास आवाज़ नहीं है, इसलिए वह अपने हृदय में अंदर ही अंदर उसकी बात रख लेता है और उसकी बात अंदर ही रह जाती है। खै प्रश्न है, जैसे मंदिर की मूर्ति कोई उत्तर नहीं देती वैसे ही उसने भी कुछ नहीं कहा। इसका आशय इस तरह से है कि चमेली गूँगे से प्रश्न का उत्तर मांगती है लेकिन वह कुछ नहीं बोलता है। चमेली उसकी स्थिति मंदिर में रखे देवता की मूर्ति की तरह मानती है। उस मूर्ति के आगे मनुष्य अपने सुख दुख सब कहता है लेकिन उसे वहाँ से कभी कोई उत्तर नहीं मिलता है। बस यही स्थिति उसके साथ भी है। गूँगे से कुछ भी कहो तो वह कुछ भी नहीं कहता क्योंकि उस, उसे कुछ भी सुनाई नहीं देता है। Thank you for watching.